नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। और 2019 से 22 सेशन वाले जितने भी छात्र छात्राएं हैं और साथ ही साथ 2020 से 23 सेशन वाले जितने भी छात्र छात्राएं हैं, अब आप लोग जो है अगले माह के लिए जो है परीक्षा का इंतज़ार करेंगे। यानी कि अभी जो है पहले प्रैक्टिकल परीक्षा ली जा रही है। अब बहुत सारे छात्र एवं छात्राओं का सवाल ये है कि आखिरकार ऐसा क्यों करा गया, पहले थ्योरेटिकल परीक्षा का तिथि क्यों नहीं जारी करा गया। तो देखिए, जो नए परीक्षा नियंत्रक है उनको अभी ये अंदाज़ा हुआ है कि बाद में प्रैक्टिकल परीक्षा लेने में जो है बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे कॉलेज जो है प्रैक्टिकल का मार्क्स नहीं भेजते हैं, तो इसीलिए पहले प्रैक्टिकल का परीक्षा ले लिया जाए और उसकी जो रिजल्ट होगी वो यूनिवर्सिटी को आ जाएगी जब तक कि थ्योरेटिकल परीक्षा होगी। उसके बाद जो है जल्दी से जल्दी रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि अब जो है जैसे कॉपी चेकिंग जिस सेंटर पे होता है वहीं से डायरेक्टली आप लोग का मार्क्स जो है पोस्ट कर दिया जाता है कंप्यूटर के अंदर, मार्क्स फाइल बना करके रेडी कर दिया जाता है, जिससे कि आप लोग का रिजल्ट जल्द से जल्द जारी हो पाए, भले वो उल्टा पुल्टा हो जाए, उसे यूनिवर्सिटी को कोई मतलब रहती नहीं है। तो ठीक अभी जो बात करें पार्ट थ्री के जो कॉपी चेकिंग चल रही है, उनका कॉपी चेक हो रहा है, रिजल्ट जो है बन जा रहा है, मतलब मार्क्स जो है चढ़ा दिया जा रहा है। अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा यूनिवर्सिटी जो है बता रही है कि अभी डायरेक्टली जो है मार्क्स जो है पोस्ट किया जा रहा है स्टूडेंट्स के कंप्यूटर में और रिजल्ट जो है जल्दी से जल्दी जारी किया जाएगा। और अभी फ़िलहाल हिस्ट्री की कॉपी चेक हो चुकी है, जीएस की कॉपी चेक हो चुकी है, पॉलिटिकल साइंस की हो चुकी है, साथ ही साथ इकोनॉमिक्स की कॉपी चेक हो चुकी है। आगे जो भी सब्जेक्ट्स है उनकी कॉपी चेकिंग की कार्य की जा रही है। लगभग 20 अप्रैल तक ये कॉपी चेकिंग का कार्य कंप्लीट करा लिया जाएगा। उसके बाद जो रिजल्ट जो है 30 अप्रैल तक जारी किए जाने का जो है संभावना है। और ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि खिंच करके मई में भी ना चले जाए। तो जो भी स्टूडेंट एमबीए के लिए सोच रहे हैं कि आगे एमबीए में एडमिशन ले या फिर पीजी में एडमिशन ले, तो देखिए अभी सीयूईटी पीजी का फॉर्म वगैरह आएगा तो आप लोग फॉर्म वगैरह भर दीजिएगा। आगे जो अपडेट होगा हम आपको जो है देते रहेंगे टाइम टू टाइम। अभी देखिए ये एक जो नोटिस कल जारी की गई 2020 से 23 सेशन वालों की, जिसमें कि आप बताया गया कि टीडीसी पार्ट टू परीक्षा 2022 सत्र 2020 से 23 की जो प्रायोगिक परीक्षा दिनांक 15/4/2023 से 25/4/2023 तक जो है संयुक्त रूप से जो गृह महाविद्यालय में ही जो आयोजित कराया जाएगा। तो जो भी स्टूडेंट के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होते हैं सब्जेक्ट्स में, तो आप लोग अपना अपना सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन दे लीजिए। आपके होम सेंटर पे ही प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। इसके लिए जो डेट्स निकाली जाएगी तो डेट्स आपको जल्द ही जो देखने को मिलेगी। हर एक कॉलेज अपना जो है डेट निकालना शुरू कर देगी, तो आप लोग अपने अपने कॉलेज में जा करके ये प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन दे लीजिए। अब इसमें जो है 2019 से 22 सेशन के भी छात्र एवं छात्राएँ शामिल होंगे जो कि प्रमोटेड हो गए थे। तो आप लोग भी अपना अपना देख लीजिए कि क्या करना है, क्योंकि अगर आपके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है तो आप लोग अपनी प्रैक्टिकल की कॉपी बना लीजिए और अपने कॉलेज में जाकर के जमा कीजिए, प्रैक्टिकल का एग्जाम दीजिए। बाकी आप समझदार हैं, आप अपने से कर ही लेंगे जो भी चीज़ें करनी है। अब रही बात की थ्योरेटिकल एग्जाम कब हो सकती है, तो मई में हो सकती है। आपको ठीक याद होगा पिछले साल पार्ट वन का जो एग्जामिनेशन 2020 से तेईस सेशन वालों का हुआ था वो भी मई के महीने में ही हुआ था। ठीक अब एक साल बाद जो है पार्ट टू का एग्जामिनेशन हो रहा है, तो यूनिवर्सिटी का कुछ ये आप क्रोनोलॉजी समझ रहे होंगे कि एकदम मिला दिया है। पिछले साल भी हुआ था इसी टाइम पे और इस साल भी मई के समय पे ही आप लोग का जो थ्योरेटिकल पेपर होने वाला है पार्ट टू का। तो पूरे एक साल पे जो है यूनिवर्सिटी परीक्षा ले रही है, कहने को कहेगी कि कोविड था, फलाना ढिमकाना, यही सब जो है बहाने यूनिवर्सिटी के चलते रहेंगे। हालांकि यूनिवर्सिटी में कहा जाता है कि नया सिस्टम लागू किया जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, हालांकि वो सभी जो है ऑन पेपर और बस शब्दों में ही रह जाते हैं, आपको ऑन ग्राउंड कोई काम होता हुआ नहीं दिखाई देगा। अभी जो है जो भी स्टूडेंट part 2 के एग्जामिनेशन देने वाले अपने सब्जेक्ट का Question Bank परचेस कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, वहाँ से जो है Question Bank को परचेस कर लीजिए। जो भी पूछते हैं कि कैसे परचेस करें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियो भी बनाई गई है कि कैसे आपको परचेस करना है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं।